जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल edunotes click पर। दोस्तों आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे एनआईटी के अंतर्गत दोस्तों Non-Teaching recruitment 2022-23 की। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर फाइनली जो है NIT Rourkela के अंतर्गत दोस्तों राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान के अंतर्गत टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें दोस्तों, तो जैसा आप थंबनेल में देख ही रहे हैं कुल पदों की बात करें तो यहाँ पर देखिए एक सौ सैंतालीस पदों के लिए दोस्तों जो कि Non-Teaching के अंतर्गत है वैकेंसी जो है दोस्तों निकाली गई है इनके तरफ से। तो चलिए दोस्तों बात करेंगे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की, कितने कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसके क्वालिफिकेशन क्या क्या है दोस्तों, आप कब से कब तक जो है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बने रहिएगा दोस्तों हमारे वीडियो में। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर फाइनली जो है हम NIT Rourkela के अंतर्गत जो दोस्तों जो वैकेंसी आई हुई है उसकी ऑफिशियल नो, नोटिफिकेशन ओपन कर रखे हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि यह जो वैकेंसी है वह दोस्तों Non-Teaching पोस्ट के लिए है। फिर बात करेंगे दोस्तों आप इसके लिए अप्लाई कब से कब तक कर सकते हैं, तो देखिए फर्स्ट में ही दे दिए है दोस्तों, आप तेरह दिसंबर को, सॉरी दोस्तों तेरह दिसंबर को यह जो है नोटिफिकेशन जो है पब्लिश किया गया है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की मैं बात करूँ तो दोस्तों मैं आपको जो है यह कैटेगरी वाइज दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट और कितने तरह के total number of name of post की बात करें दोस्तों, तो देखिए NIT Rourkela के अंतर्गत दोस्तों देखिए टोटल नंबर आप यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करें तो यहाँ पर उन्नीस तरह के पोस्ट है दोस्तों। और चलिए दोस्तों एक एक करके देखें तो देखिए फर्स्ट है आपका दोस्तों एनआईटी में लाइब्रेरियन के लिए, तो इसके लिए देखिए दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो दोस्तों एक पोस्ट यहाँ पर दिया गया है। फिर है दोस्तों आपका प्रिंसिपल साइंटिफिक ऑफिसर की बात करें तो इसके लिए भी दोस्तों एक पोस्ट रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों सुपरिटेंडिंग इंजीनियर की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आ, एक रखा गया है, एक पोस्ट। फिर है दोस्तों आपका डिप्टी रजिस्ट्रार के लिए बात करें दोस्तों तो इसके अंतर्गत देखिए एक पोस्ट रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों आपका सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दोस्तों एक रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों सीनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर देखिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट एक दिया गया है। फिर दोस्तों आपका साइंटिफिक ऑफिसर की बात करें दोस्तों तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर एक रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट पोस्ट बात करें तो स्टूडेंट एक्टिविटीज़ एंड स्पोर्ट्स की बात करें दोस्तों ऑफिसर की, तो देखिए इसके लिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट एक ही रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट पोस्ट की मैं बात करूँ यहाँ पर देखिए असिस्टेंट रजिस्ट्रार का, तो इसके लिए दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट देखिए चार रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों मेडिकल ऑफिसर की बात करें तो इसके लिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट तीन रखा गया है। फिर दोस्तों यहाँ पर सुपरिटेंडेंट की बात करेंगे तो देखिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दोस्तों दस रखा गया है। फिर दोस्तों बात करेंगे टेक्निकल असिस्टेंट की, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट छत्तीस दिए गए हैं दोस्तों। फिर आपका जूनियर इंजीनियर का देखें तो देखिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर तीन रखा गया है।
फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की बात करें आपका एस ए एस असिस्टेंट की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दोस्तों यहाँ पर एक रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक की बात करो नेक्स्ट पोस्ट नेम की, तो library and information assistant की बात करें दोस्तों तो इसके लिए देखिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट तीन रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों सीनियर असिस्टेंट के लिए यहाँ पर देखिए टोटल तेरह पोस्ट दिए गए हैं। फिर दोस्तों जूनियर असिस्टेंट की बात करें तो देखिए यहाँ पर पच्चीस पोस्ट दिए गए हैं। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर टॉप पोस्ट नेम की बात करें तो सीनियर टेक्नीशियन के लिए दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर देखिए बारह पोस्ट दिए गए हैं। फिर देखिए दोस्तों उन्नीस नंबर पोस्ट नेम की बात करें तो टेक्नीशियन के लिए दोस्तों यहाँ पर देखिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट उनतीस रखा गया है। तो इस तरह से दोस्तों आप टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करेंगे यहाँ पर देखेंगे तो देखिए एक सौ सैंतालीस पोस्ट यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो देखिए दोस्तों आपको सीरियल वाइज मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि देखिए फर्स्ट बात करें दोस्तों लाइब्रेरियन के लिए तो देखिए पे स्केल दोस्तों यहाँ पर चौदह रखा गया है और इसके लिए पे आपका जो सैलरी रहेगा दोस्तों वो एक लाख चवालीस हज़ार से दोस्तों चवालीस हज़ार दो सौ से सॉरी दोस्तों एक लाख चवालीस हज़ार दो सौ से दोस्तों दो लाख अट्ठारह हज़ार दो सौ रुपये। और एज लिमिट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर देखिए छप्पन ईयर छप्पन साल जो है आपकी एज होनी चाहिए। सॉरी दोस्तों आपकी एज जो है छप्पन साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों इसके लिए लाइब्रेरियन के लिए दोस्तों आपका आपके पास यदि आप साठ परसेंट अंकों के साथ दोस्तों मास्टर डिग्री किए हैं लाइब्रेरी साइंस में दोस्तों तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। प्लस जो है जो दोस्तों साथ में एक्सपीरियंस दिया गया है। यदि आपके पास दोस्तों दस साल का अनुभव है डिप्टी लाइब्रेरियन के पद पर तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों साथ में आपका जो है डिजायरेबल करके दिया दोस्तों आपका पीएचडी जो है यहाँ पर कंपलसरी कर दिया गया है। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करेंगे तो प्रिंसिपल साइंटिफिक ऑफिसर की, तो इसके लिए देखिए दोस्तों पे स्केल आपका यहाँ पर चौदह रखा गया है, पे स्केल सेम है दोस्तों। और एज क्राइटेरिया की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर देखिए अपर लेज जो हाईएस्ट आपका एज जो होना चाहिए वो दोस्तों छप्पन साल से अधिक नहीं होना चाहिए। फिर देखिए देखिए दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो यदि आपके पास बी बी टेक या फिर M S C M C A की हैं दोस्तों डिग्री है आपका तो साठ परसेंट अंकों के साथ तो आप जो है इसके लिए एलिजिबल हैं। और एक्सपीरियंस की बात करें दोस्तों तो देखिए पंद्रह साल आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए दोस्तों, तब जो है आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करेंगे आपका सुपरिटेंडिंग इंजीनियर का, तो इसके लिए देखिए दोस्तों पे स्केल आपका लेवल तेरह रखा गया है। और सैलरी की बात करें दोस्तों तो एक लाख तेईस हज़ार से तेईस लाख सॉरी दोस्तों एक एक लाख तेईस हज़ार एक सौ से दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये रखा गया है। और एज क्राइटेरिया की बात करें दोस्तों तो छप्पन साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो देखिए आप यदि आपने बी बी टेक या फिर सिविल इंजीनियरिंग में दोस्तों आप फर्स्ट क्लास से बी बी टेक किए हैं तो आप जो इसके लिए एलिजिबल हैं। फिर देखिए दोस्तों एक्सपीरियंस की बात करें तो आप पाँच साल दोस्तों रेगुलर सर्विस होनी चाहिए सीनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के पद पर दोस्तों। ग्रेड पे की बात करें तो छिहत्तर सौ यदि आपका ग्रेड पे है और दस साल एक्सपीरियंस है दोस्तों तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करेंगे डिप्यूटी रजिस्ट्रार के लिए, तो दोस्तों आप इसके लिए पे स्केल जो है बारह रखा गया है। सैलरी की बात करें तो देखिए अठहत्तर हज़ार आठ सौ से दोस्तों दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये आपका सैलरी पेमेंट रखा गया है। फिर एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों देखिए यहाँ पर छप्पन साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो पचपन परसेंट अंकों के साथ दोस्तों यदि आप मास्टर डिग्री रखे हैं और आपके पास असिस्टेंट प्रोफेसर के असिस्टेंट प्रोफेसर के पद प्रोफेसर के पद पर दोस्तों यदि आप नौ साल का एक्सपीरियंस है तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट पोस्ट नेम की बात करेंगे तो सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर का पे लेवल दोस्तों इसके लिए बारह भी रखा गया है और एज क्राइटेरिया दोस्तों पचास रखा गया है, पचास साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो इसके लिए भी सेम रखा गया है। यदि आप दोस्तों बी बी टेक या फिर एम एस सी किए हैं दोस्तों तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट क्लास से आपका होना चाहिए डिग्री। और दोस्तों एक्सपीरियंस की बात करें तो देखिए या साइंस या फिर टेक्नोलॉजी के पद पर दोस्तों या फिर रिसर्च एज टेक्निकल ऑफिसर के पद पर यदि आपके पास पाँच साल का अनुभव है तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट टॉप पोस्ट नेम की बात करेंगे तो सीनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लिए दोस्तों इसके लिए भी पे स्केल दोस्तों सेम रखा गया है, एज भी सेम रखा गया है, आप देख लीजिएगा। फिर दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो इसके लिए भी देखिए सेम रखा गया है। यहाँ पर देखिए दोस्तों एक्सपीरियंस की बात करें तो पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए दोस्तों। यदि आप, आप पे बैंड लेवल थ्री के अंतर्गत चौवन सौ ग्रेड पे पे दोस्तों यदि आप पोस्टेड हैं पहले से तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों बात करेंगे साइंटिफिक ऑफिसर के लिए, साइंटिफिक ऑफिसर के लिए तो देखिए इसके लिए पेमेंट जो है दोस्तों लेवल दस के अंतर्गत छप्पन हज़ार सात सौ से दोस्तों एक लाख से सत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये आपका पेमेंट रखा गया है। एज की बात करें दोस्तों तो आप पच्चीस पैंतीस साल से दोस्तों अधिक नहीं होनी चाहिए। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वालिफि क्वालिफिकेशन की बात करें तो बी बी टेक या फिर एम एस सी किए हैं दोस्तों तो आप जो है फर्स्ट क्लास से तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो दोस्तों देखिए या फिर करके दिए गए हैं टेक्निकल असिस्टेंट के पद पर दोस्तों यदि आप पाँच साल यदि आप एम्प्लॉई हैं दोस्तों तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों बात करेंगे post name student activity and sport officer की, तो इसके लिए देखिए दोस्तों पे बैंड सेम रखा गया है दोस्तों, पे लेवल दस रखा गया है। एज एज क्राइटेरिया की बात करें दोस्तों इस, इसके लिए भी सेम रखा गया है। क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो देखिए इसके यदि आप फर्स्ट क्लास से दोस्तों साठ परसेंट से यदि आप मास्टर डिग्री रखे हैं फिजिकल एजुकेशन में तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करेंगे तो देखिए आपका असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए दोस्तों इसके लिए भी पे लेवल जो है दोस्तों सेम रखा गया है, आप देख लीजिएगा। क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो यदि आप पचपन परसेंट अंकों के साथ मास्टर डिग्री किए हैं तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर यदि देखें यदि आप जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और सुपरिटेंडेंट के पद पर जो है कार्यरत हैं और दो साल का अनुभव है तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करेंगे मेडिकल ऑफिसर का। दोस्तों दोस्तों इसके लिए भी पे स्केल जो है सेम रखा गया है, लेवल दस पे रखा गया है। एज जो है दोस्तों इसके लिए भी सेम है पैंतीस साल। और दोस्तों क्वालिफिकेशन की बात करें तो देखिए यदि दोस्तों आप आ, आपके पास एम बी बी एस की डिग्री है तो आप जो है दोस्तों इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर आ, फिर नेक्स्ट पोस्ट नेम की बात करेंगे तो सुपरिटेंडेंट का है दोस्तों, इसके लिए पे लेवल जो है छः रखा गया है। इसके अंतर्गत देखिए दोस्तों पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये आपका पेमेंट रहेगा। और फिर देखिए दोस्तों अपर एज लिमिट की बात करें तो इसके लिए तीस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। फिर दोस्तों क्वालिफिकेशन की बात करें तो यदि आप फर्स्ट क्लास से दोस्तों बैचलर डिग्री रखे हैं तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर दोस्तों यदि आप मास्टर डिग्री रखे हैं आपके पास तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर कंप्यूटर नॉलेज जो है आपको होनी चाहिए, एम एस प्रोसेसिंग या फिर सेपरेट स्प्रेड शीट का, तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों ने, नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करें तो टेक्निकल असिस्टेंट का है दोस्तों, पे लेवल सेम रखा गया है छः में और एज क्राइटेरिया इस तीस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो देखिए यदि आपने बी बी टेक या फिर एम सी ए किए हैं दोस्तों फर्स्ट क्लास से तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप डिप्लोमा किए हैं फर्स्ट क्लास से तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप बैचलर डिग्री है दोस्तों फर्स्ट क्लास से तब भी आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर यदि आपने मास्टर डिग्री है दोस्तों आपके पास साइंस में तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साइंस में दोस्तों पचास परसेंट आपका अंक होना चाहिए। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पोस्ट नेम की बात करेंगे जूनियर इंजीनियर का, तो इसके लिए भी देखिए दोस्तों पे लेवल जो है आपका सेम रखा गया है। क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो देखिए बी बी टेक आप सिविल इंजीनियरिंग में बी बी टेक किए हैं दोस्तों फर्स्ट डिवीजन से, तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और या फिर दोस्तों यदि आपने डिप्लोमा किए हैं पॉलिटेक्निक है दोस्तों सिविल इंजीनियरिंग में फर्स्ट क्लास से, तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर दोस्तों नेक्स्ट पोस्ट नेम की बात करेंगे यहाँ पर एस ए एस असिस्टेंट की, तो देखिए पे लेवल जो है इसके लिए भी सेम रखा गया है दोस्तों, एज क्राइटेरिया भी सेम है। और क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो यदि आप फिजिकल एजुकेशन में दोस्तों बैचलर डिग्री रखे हैं फर्स्ट डिवीजन से तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पोस्ट नेम की बात करेंगे लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के लिए, तो इसके लिए देखिए दोस्तों पे लेवल जो है सेम रखा गया है सिक्स में पैंतीस हज़ार चार सौ सौ से दोस्तों एक लाख बारह हज़ार चार सौ। एज क्राइटेरिया की बात करें तो देखिए इसके लिए भी तीस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो यदि आप साइंस, आर्ट्स या फिर कॉमर्स से दोस्तों आप बैचलर डिग्री रखे हैं फर्स्ट डिवीजन में तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन साथ में दोस्तों आपकी बैचलर डिग्री लाइब्रेरी साइंस में बैचलर डिग्री भी होनी चाहिए दोस्तों, तभी जो है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल की बात करें दोस्तों तो देखिए यदि आप लाइब्रेरी ऑटोमेशन या फिर नेटवर्किंग में पीजीडीसीए और पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा किए हैं दोस्तों तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करेंगे सीनियर असिस्टेंट का। तो देखिए इसके लिए पे लेवल फोर रखा गया है दोस्तों। इसके अंतर्गत पच्चीस हज़ार चार सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये आपकी पे बैंड रहेगा। एज क्राइटेरिया की बात करें दोस्तों तो तैंतीस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। और क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो देखिए यदि आप बारहवीं पास हैं और आपके पास टाइपिंग स्पीड है दोस्तों पैंतीस शब्द प्रति मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड है तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें देखिए दोस्तों डिजायरेबल करके दिया है, आपका जो एफिशिएंसी टेस्ट होगा वो जो है कंप्यूटर पे होगा। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करेंगे आपका जूनियर असिस्टेंट का। तो इसके लिए देखिए दोस्तों पे लेवल थ्री रखा गया है, तीन के अंतर्गत इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये आपका सैलरी होगा। फिर दोस्तों एज क्राइटेरिया की बात करें तो सत्ताईस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। फिर दोस्तों यदि आप क्वालिफिकेशन की बात करें तो देखिए बारहवीं पास है दोस्तों और आपका पैंतीस शब्द प्रति मिनट है, टाइपिंग स्पीड है दोस्तों, तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोनों का जो है क्वालिफिकेशन सेम रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पोस्ट नेम की बात करेंगे सीनियर टेक्नीशियन का, तो इसके लिए भी देखिए दोस्तों पे लेवल सेम रखा गया है। क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो इसके लिए देखिए यदि आप बारहवीं पास हैं दोस्तों साइंस सब्जेक्ट से साठ साठ परसेंट अंकों के साथ, तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर दोस्तों यदि आप दस दसवीं बारहवीं पास हैं और आप पचास परसेंट अंकों के साथ और साथ में दोस्तों आईटीआई कोर्स किए रखे हैं, आईटीआई पास है दोस्तों, तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पोस्ट नेम की बात करेंगे टेक्नीशियन का, तो इसके लिए देखिए दोस्तों पे बैंड जो है लेवल थ्री के अंतर्गत इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये। एज लिमिट की बात करें दोस्तों तो सत्ताईस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो इसके लिए वही देखिए साइंस में साइंस सब्जेक्ट से दोस्तों आप बारहवीं पास हैं साठ परसेंट अंकों के साथ, तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर दोस्तों बारहवीं के साथ में पचास परसेंट अंकों के साथ यदि आप आईटीआई पास हैं तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस तरह से दोस्तों जनरल इंस्ट्रक्शन की यहाँ पर देखेंगे, जनरल इन्फॉर्मेशन की, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एज रिलैक्स रिलैक्सेशन की बात करें तो दोस्तों एस सी एस टी और ओ बी सी, सॉरी दोस्तों एस सी एस टी के लिए यहाँ पर देखिए पाँच साल का आपका एज जो है छूट दिया गया है दोस्तों, और जो ओ बी सी कैंडिडेट हैं उनके लिए दो साल के यहाँ पर छूट दिया गया है।
फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे दोस्तों तो एप्लीकेशन प्रोसेस की। तो देखिए दोस्तों इसके लिए आपको ऑनलाइन जो है आप आवेदन करना पड़ेगा। इसके लिए देखिए दोस्तों यहाँ पर लिंक जो है दे दिया गया है इनके द्वारा कि वेबसाइट दोस्तों N I T R K L dot A C dot in slash faculty staff slash career slash non teaching. इस तरह से दोस्तों आप जो है ऑनलाइन इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। फिर देखिए दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करेंगे दोस्तों तो आप कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आप जो है इसके लिए चौदह तारीख से दोस्तों आप जो है इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। और क्लोजिंग डेट की बात करें दोस्तों तो देखिए सोलह जनवरी दो हज़ार सोलह जनवरी दो हज़ार तेईस से तक जो है दोस्तों आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों आशा करता हूँ आप जो है पूरा प्रोसेस जो है समझ गए होंगे। फिर भी दोस्तों यदि कुछ भी मन में डाउट है तो आप जो है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा हो, अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। तो चलिए दोस्तों अच्छा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद।